हेलो गाईज, वेलकम बैक टू माई चैनल, रुची शर्मा ओफीशियल सो गाईज, कैसे हैं आप सब, I hope आप सब कापी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, हैपी होंगे और आप सब को मेरी तरफ से हैपी गोबर्धन और अभी हम जा रहे हैं गाउं, गाउं में ही हम गोबर्धन की पूझा करेंगे क्योंकि हमारे इदर वो जो बोलते हैं गोबर मिलता नहीं है सो इस वज़े से तो हम गाउं में भी हमारा घर है, सो हम गाउं में जाएंगे जहां पर जो हमारा गाम वाला घर है उसमें जो रहते हैं वो कर रहे हैं तो हम वहीं पर ही पूझ के आएंगे तो अब भी हम निकलते हैं और मैंने पहनी है यह सिंपल सी साड़ी ज्यादा हैवी मैंने लुक लिया नहीं है क्योंकि थोड़ा सा ऐसा ही है दो तीन दिन हो गए हैवी हैवी साड़ी पहनते हुए इस वज़े से और इवाना इदर आओ इदर आओ और इवाना को देखो यह इवाना को देखो सो गैस अभी हम निकलते हैं मैं मम्मी रेडी हो चुके हैं पापा अभी रेडी हो रहा है खूफ फापा कोई आगया था इस वज़े से हमें जाना तो चार बज़े था लेकिन 5 बज गए हमें निकल निकलने में सो अभी निकलते हैं थोड़ी दिर में और मैं दिखाती हूं वापे कैसे पुजा होती है गाइस अब हम निकलने वाले हैं मम्मी अभी ताला लगा के आ रहे हैं अंदर घर में और पापा और ये कुछ बात करें कोई आने वाला है तो उसकी वेट में सो फिर मैंने सोचा मैं तो बैठी जाती हूं गाड़ी में मैं अबर अपने बैटरी हूं इवाना को मैंने बिठाई लिया है सो अब भी निकलते हम गाउं के लिए गाइस हम पहुँच चुके हैं हमें अपने घर से और गाउं आने में आदा गंटा लगता है सो अभी हम आ चुके हैं अपने गाउं वाले घर में और यहां की हालत बहुत खराब हो रखिये गाईस कोई बात नी अभी ये खाट देख रहे हो इसके नीचे गोगर्दन महाराज है सो पूजा करेंगे पूजा शायद छे बजे के बाद होगी सो गाईस हम पहुच गए हैं अपने गाउं वाले घर में अभी पूजा करेंगे क्योंकि जो सामने रहते हैं वो अभी कहीं गए हैं तो वो आने वाले हैं तब हम सब मिलकर पूजा करेंगे और मैं दिखाऊंगी कि यहां पर कैसे क्या पूजा होती है यह देखिए गाईस हमारे गोवर्धन महाराच गाईस यहां पर तो बहुत सिंपल उससे बनाया है जो मेरे माई के साइड बनता है वो तो काफी बड़ा और अच्छा बनता है और यहां पर भाईया आ गए हैं यह पूजा वगएरा स्टार्ट करती है अब हम सब मिलकर यहां पर पूजा करेंगे गोवर्धन महाराच की गाईस मैंने पहली बार ही गोवर्धन की पूजा करी है शादी के बाद क्योंकि मम्मी दिली में करते नहीं थे कि गोवर्धन नहीं मिलता है उसकी वज़े से सो मेरा फर्स्ट टाइम है शादी के बाद गोवर्धन की पूजा और फिर उसके बाद गाईज ये देखिए हम सब खड़े हो गए भावी वगेरा भी आ गए सब पूजा करेंगे हमारे को बीस साल होगी बूल गए सब कुछ बूल आंगे पड़ा ये लगावे चैना वाल आ डिर्माद चाद शोड़े को बार बमनलगे सराफ हम या ऑगाईज चैना असंटेजेदेश्स पे आ किया अन्टान की ताह आंगे अनुसिर अथि वालशी निद्रियोक यही बारान यहां दूर नॉर की परिकम गड़ी परिकम भाक में मैं भर श को खर्ड़ी प्रसुप पीर प्रसु आजा झाजए नहीं जाजए विद्धों इसका हूं करने प्लब अधर में अधर साथे अधर से बाड़ से आखके और स्वार में जिए जिए जी को न बीजोटा है कि मैं रुख जाता बंद बाप देखाए अड़ण पंग बस्ता ही है जाता है इस में रात में ब्लोग एंड नहीं कर पाई क्योंकि मेरे फोन की बैटरी घतम हो गई थी और जब हम घर आए फिर आते ही हम सो गए थे कोई काम वगदर नहीं है क्योंकि हमें वहीं से ही लेट है था हम 10 वजे आये थे रात में इस वज़े से और आज वैसे गोगवरधन कल ब होजेंगे यह अच्छा लगता है मुझे यह चीजे तो है मिलती हूं नेक्स टोलोग होगा बही अजोज का आज को जाने वाली हो अपने माई के I hope guys आपको मेरा एक ब्लोग कापी अच्छा लगा होगा So like करें, share करें, comment करें और bell icon जरूर दबाएं ताकि आपको मेरे हर ब्लोग की notification मिल जाए और subscribe करना बिल्कुल भी न भूले